ये है के के गोल्ड का एक ब्लूटूथ स्पीकर जो कि अब ख़राब हो चुका है। ये डैमेज हो चुका है क्योंकि ये चार्ज नहीं ले पा रहा। इस जगह पे अगर आप देखेंगे तो जो इसका जैक है वो टूट के अंदर ही चला गया है। तो आज हम इसको ओपन करेंगे और करेंगे इसका repairing. तो इसे मैंने अनस्क्रू कर लिया है, तो अब हम इसे ओपन करते हैं। तो ये देखिए, ये है इसका स्पीकर और ये है इसका बैटरी और ये रहा पीसीबी। तो मेरा जो इसका चार्जर वाला जो जैक था वो देखिए यहाँ, यहाँ मैग्नेट में जो है ये लगा हुआ है और इसी को हमें अब सही तरीके से सेट करना है। तो आप देख सकते हैं ये जो है प्रिंट के साथ ही जो है बोर्ड से जो है निकल गया है। तो मैंने इसे भी अब खोल लिया है और ये आप देख सकते हैं ये जैक वाला जो सिस्टम है इसका, ये बैटरी का पावर का है, तो इसे हम निकाल लेते हैं इस जगह पे। और दूसरा जो है वो स्पीकर का है यहाँ पे, तो स्पीकर का भी निकाल देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसका मैटर समझाता हूँ कि इसे हुआ क्या है। तो ये एक्चुअली जो है अपने बोर्ड से, पीसीबी से जो है प्रिंट के साथ ही जो है उखड़ गया है। आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ का जो भी प्रिंट था वो सारा यहाँ से निकल चुका है। देखेंगे तो ये जो इसका पिन है मैं आपको इसे दिखाता हूँ। तो जो दो बड़े वायर दिख रहे हैं आपको, मिडिल में जो तीन छोटे हैं उसको छोड़ दीजिए, वो डेटा ट्रांसफ़र के लिए होता है जो मोबाइल वगैरह में रहता है। बट जो बड़ा वाला दो वो आपको पिन दिख रहा है वो दोनों पिन ही जो है चार्जिंग के लिए काम में आता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो बड़ा वाला लेग है जो कि यहाँ पे अटैच होता है, और आप अच्छी तरह से देखेंगे तो इस जगह से भी ये यहाँ पे जा रहा है, ठीक है। तो उस जगह क्या करेंगे हम ब्लेड से थोड़ा खुरच देंगे ताकि जो मेरा ये वाला पिन है वो यहाँ तक जो है सोल्ड कर सके, और जो दूसरा है वो इस जगह पे गया हुआ है, तो ठीक इस जगह पे, तो यहाँ पे थोड़ा सा खुरच देंगे। और हम यूज़ करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा फेविक्विक, एकदम हल्का सा फेविक्विक, ताकि जो है पीसीबी पे फेविक्विक ना लगे। अगर पीसीबी पे फेविक्विक लग जाता है तो सोल्डरिंग होने में दिक्कत होगा। तो ये जो यहाँ से जो ग्रीन कलर का उखड़ चुका है, देखिए इसमें लगा हुआ है, तो इस जगह ही हम हल्का सा फेविक्विक यूज करेंगे ताकि हम इसका जो है बेस बना सकें इस जगह पे, और देन जब हम इसको ठीक कर पाएंगे और आप भी कर पाइएगा। और एक और काम है जो काफ़ी आसानी से आप कर सकते हैं और उसमें कोई भी पैसा जो है नहीं लगता है, वो है इस चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, वो बिल्कुल फ्री है और इसी तरह का जो है ज्ञान आपको मिलता ही रहेगा। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तब तक हम इसे खुरच लेते हैं और खुरच के जो है इसे थोड़ा फेविक्विक डाल के चिपका लेते हैं और हम सब चीज़ आपको दिखाते हैं अभी लाइव में।
तो इसमें मैंने काफ़ी अच्छी तरह से फेविक्विक से इसे बहुत ही ठीक तरीके से इसको लगा दिया है। तो अब थोड़ा सा इसमें हम पेस्ट लगा लेते हैं ताकि ये सोल्डिंग जो है काफ़ी आसानी से हो जाए और इधर उधर ना जाए, क्योंकि इधर उधर जाने से जो है शॉर्ट सर्किट होने का भी चांसेस बन जाता है। कर सकते हैं, बट बिना जो है हॉट गन का जो है थोड़ा सा सही से करना होता है। तो मेरे ख्याल से हो चुका है दो ही टच में। तो मैं सोच रहा हूँ कि इसे इधर उधर ज़्यादा ना करूँ, बट कंफर्म हो जाते हैं कि ये सही से लगा है या नहीं लगा है। तो आई थिंक कि अब हो चुका है। तो अब हम इसे क्या करते हैं, एक बार चार्ज में लगा के ट्राई कर लेते हैं, देन इसको जो है सही तरीके से फिर फिक्स किया जाएगा। तो ये रहा मेरा चार्जर और हम इसे इसमें डालते हैं और देखते हैं कि ये चार्ज हो रहा है या नहीं। तो ये देखिए, बूम भाई, ये चार्ज हो रहा है, रेड कलर का जो है ब्लिंक कर रहा है। और अब हम इसे एक बार ऑन करके भी देख लेते हैं। तो ये देखिए मैंने ऑन कर दिया, ब्लू लाइट जो है ब्लिंक हो रहा है और ये ऑफ हो गया। देखिए हम चार्जर का जो है लाइन कट करते हैं। तो ये मैंने चार्जर का लाइन तो कट कर दिया, बट थोड़ा सा जो इसका कैपेसिटर में होता है उसकी वजह से ये चार्जिंग शो कर रहा है। थोड़ा ही देर में ये जो है लाइट ये ऑफ हो जाएगा। तो ये देखिए ये धीरे धीरे ऑफ हो रहा है। तो ये फाइनली ऑफ हो चुका है। तो एक बार और मैं फिर से लाइन देता हूँ और देखता हूँ कि ये लाइट ग्लो कर रहा है या नहीं। तो ये देखिए बूम, काफ़ी अच्छा तरीके से मैंने इसे ठीक कर लिया है। तो अब हम एक बार क्या करेंगे कि पहले तो हम इसे चार्जर से निकाल लेते हैं थोड़ा सावधानी से, और सब और भी फेविक्विक मैं नीचे से इस जगह से डाल देता हूँ ताकि जो है इसका स्ट्रॉन्गनेस बना रहे। तो फेविक्विक इसमें थोड़ा सा और डाल देते हैं। तो मैंने थोड़ा सा और फेविक्विक इसमें डाल दिया है ताकि ये जो है पहले से थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए। और एक्चुअली होता क्या है कि जो चार्जर इसका न्यू जब रहता है और चार्जर भी न्यू हो और ये पिन भी न्यू हो तो काफ़ी जो है फिटिंग काफ़ी टाइट हो जाता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होता है। तो खैर अब ये प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, ये बिल्कुल सही तरीके से जो है ठीक हो चुका है।
तो इसी तरह से आप भी जो है अपना टूटे हुए जो जैक होते हैं, आप अपने स्पीकर का ब्लूटूथ स्पीकर हो या फिर जहाँ से भी ये निकल जाता है, आप उसे अच्छी तरह से सोल्ड कर पाइएगा। बशर्ते जो है आपको बस उसका जो प्रिंट है उसे समझना होगा। तो इस वीडियो में यहीं तक, और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाते हैं और आप लोग देखेंगे ही नहीं तो फिर वीडियो बनाने से क्या फ़ायदा। और जहाँ तक सवाल है इसका फिर से असेंबल करने का, तो आपको बता दें कि इस जगह पे इस जगह कहाँ से क्या निकाले थे, कौन सा जगह से बैटरी निकाले थे और कौन सा जगह से स्पीकर निकाले थे। इसमें अगर आपको कन्फ्यूज़न होगा तो आप जो है आराम से इस तरफ पीछे के साइड देखेंगे तो यहाँ स्पीकर माइनस प्लस माइक का जो है और ये बैटरी का है। तो यहाँ आपका बैटरी अटैच होगा और यहाँ स्पीकर, और ये माइक का है तो इसमें माइक का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो ये खाली ही रहेगा। तो इस तरह का ये पीसीबी है और जो जैक है उसे मैंने सोल्ड कर दिया है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।